नमस्कार, हेलो। आज मैं वीना गोयल Navigators Overseas से। काफ़ी टाइम से स्टूडेंट्स की बार बार डिमांड आ रही थी। हमने एक डिटेल्ड वीडियो बनाया था स्विट्ज़रलैंड का, तो उनकी इच्छा थी कि स्विट्ज़रलैंड से जो इंटरनेशनल रैप हैं कॉलेजेस के, यूनिवर्सिटीज़ के, वो खुद आएँ और उनको डिटेल में बताएँ, क्योंकि जब भी सेमिनार हम करते हैं तो नेचुरल है कि रैप्स आते हैं, लेकिन कुछ लोग उस टाइम आ पाते हैं सेमिनार अटेंड करने, कुछ नहीं आ पाते। तो यूट्यूब के माध्यम से हम आपके साथ सारी इन्फॉर्मेशन लेके आ रहे हैं। मिस्टर हेम एच से साउथ एशिया के मैनेजर हैं एच की तरफ से, और वो आपको डिटेल में इंफॉर्मेशन बताएंगे कि स्विट्ज़रलैंड जाने के क्या फ़ायदे हैं, आपको क्या fees, कितनी स्कॉलरशिप, क्या entry requirement, visa success rate, इस सब की बात जो है मिस्टर हेम से पूछते हैं। पहले उनका स्वागत करते हैं। नमस्कार हैं जी। अब मैं आपसे फर्स्ट क्वेश्चन जो करती हूँ कि बच्चा जो है, स्टूडेंट जो है स्विट्ज़रलैंड के लिए मान लीजिए वो आता है, तो स्विट्ज़रलैंड की एंट्री रिक्वायरमेंट उसके लिए एच के लिए क्या रहेंगे?
आ, सबसे पहले वीना मैडम को thank you. मैं मतलब कंटिन्यू करने से पहले आ, आ, बोलना चाहूँगा कि ये जो मैं जो भी आंसर करूँगा वो मिक्स लैंग्वेज में होंगे, जिसे फ्यूजन लैंग्वेज बोलते हैं, means English, Hindi and bit of Punjabi भी मिक्स होगी, थोड़ा इसको स्वीट करने के लिए। तो स्विट्ज़रलैंड एक्चुअली बहुत पॉपुलर डेस्टिनेशन है टूरिज़्म के लिए, और इसकी जो एंट्री रिक्वायरमेंट है बहुत टफ नहीं है। स्टूडेंट सिंपल प्लस टू हो, आ, कोई मिनिमम परसेंटेज का टफ क्राइटेरिया नहीं है, और आइल्ट्स भी इसमें बहुत मिनिमल आइल्ट्स होना चाहिए। वो सिर्फ इसलिए आइल्ट्स मिनिमल होना चाहिए कि हमें सिर्फ ये देखना होता है कि स्टूडेंट इंग्लिश बोल सकता है, इंग्लिश पढ़ सकता है और इंग्लिश समझ सकता है, because medium of instructions English है। तो आइल्ट्स की रिक्वायरमेंट है सिर्फ 5.0 और 5.5, इसके साथ स्टूडेंट स्विट्ज़रलैंड के लिए अप्लाई कर सकता है।
That is so nice कि एंट्री रिक्वायरमेंट आईएल्ट्स की जो है वो 5.0 या 5.5 है। मैं जब भी एच के ब्राउशर देखती हूँ या ऑनलाइन देखती हूँ तो मिस्टर हेम आप ये बताइए कि खाली बच्चा जो है आईएल्ट्स ही करे या इंग्लिश का कोई और टेस्ट भी एक्सेप्टेबल है?
वेल मैडम, जनरली क्या होता है कि आईएल्ट्स एंड टॉफल ये one of the oldest examination की एक बॉडी है जो इंग्लिश इंटरनेशनल एग्ज़ाम्स को कंडक्ट करते हैं। तो uh, हमारी तरफ से एक रिकमेंडेशन होता है कि स्टूडेंट आईएल्ट्स या टॉफल करे। नॉनदलेस अगर किसी स्टूडेंट ने पीटीई, ड्यूलिंगो अगर किया हुआ है और उसका स्कोर उसमें अच्छा है तो ऑन अ स्पेशल केसेस हम इसके लिए उसकी एप्लीकेशन कंसीडर कर सकते हैं और फर्दर प्रोसीड कर सकते हैं एप्लीकेशन के लिए।
That's great. Next question मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि fees, uh, जो कि एक बड़ा, uh, बच्चों के स्टूडेंट्स का जो है fees को लेके हर कंट्री का एक सिलेक्शन प्रोसेस होता है कि कितनी अफोर्डेबल fees कितनी है एच टी एम आई की।
Right madam, H T M I जो uh, हमारा कॉलेज है, uh, हमारा जो स्कूल है स्विट्ज़रलैंड में, ये एक as per Q S ranking top 15 world rank and top five Switzerland में, top even three, now we are in three third position, top three position. तो uh, हम हमारा जो कैंपस है ये फुली रेजिडेंशियल कैंपस है। इसमें स्टूडेंट की जो fees है वो इंक्लूडेड होती है, जिसमें उनका tuition fees, food, accommodation, medical insurance and study material वो H T M I provide करता है, which is approximately between twenty to twenty five lakhs में कवर होता है। बट बेस्ट पार्ट क्या है कि fees जो है उसमें स्टूडेंट को ओनली फाइव मंथ्स के अंदर theory and then five to six months की जब वो इंटर्नशिप करता है तो वो गारंटेड अर्न बैक करता है, which is approximately again ten to twelve lakhs. तो ये आप कह सकते हैं कि स्टूडेंट thirty five to forty percent तो उसको अर्न बैक होता ही है।
चलो, ये जो हो गई है इनका fees, इसका मतलब काफ़ी कंफर्टेबल है क्योंकि उसमें अकोमोडेशन भी, students please if you can note it कि अकोमोडेशन इंक्लूडेड है, जो कि एक और अकोमोडेशन स्टूडेंट अकोमोडेशन उसी कैंपस में है जहाँ पे एच टी एम आई के अपने कोर्सेज चलते हैं और उसकी रैंकिंग भी बहुत अच्छी है। जैसे मिस्टर हेम ने बताया कि अभी थर्ड नंबर रैंकिंग पे एच टी एम आई चल रहा है, दैट्स ग्रेट। थोड़ा सा मैं आपसे आगे जानना चाहूँगी कि स्कॉलरशिप अपॉर्चुनिटीज़ क्या हैं।
राइट मैम, बिकॉज अभी हम लोग uh, पूरा वर्ल्ड अभी कोविड से कम बैक कर रहा है, तो तो इसके लिए हम अभी एवरी स्टूडेंट को मिनिमम थ्री लैक्स की स्कॉलरशिप तो ऑफ़र कर रहे हैं। तो आप कह सकते हैं कि हर बच्चे को हम स्कॉलरशिप दे रहे हैं।
That's great. अब क्विकली, क्योंकि टाइम हो रहा है, तो क्विकली आई वांट कि आप visa success रेट और बता दीजिए।
राइट right. uh, मेरे को बताते हुए बड़ी uh, खुशी हो रही है कि मैं इट्स बीन ट्वेंटी ईयर्स मैं स्विट्ज़रलैंड का मैनेजर हूँ और बिकॉज ऑफ माई एक्सपीरियंस और आप सबका इंडियन स्टूडेंट्स का इतना सपोर्ट रहा है कि मैंने 20 इयर्स कंप्लीट किए हैं और मेरे वीज़ाज 100% success हैं और visa एप्लीकेशन मैं पर्सनली हैंडल करता हूँ। Appointment, visa application form, SOP, commitment, obligation, everything I take care personally. So student, be rest assured that your visa will be not rejected.
Thank you so much and thanks a lot for the information. Thank you Mister Hem.
Thank you.